इस वीडियो में हम बात करेंगे question number 2 पर देखते हैं क्या करना है हमें question number 2 में solve the problems given in example number 1 में जो problems दी गई है वह हमें solve करनी है example number 1 में हमें 2 problems दी गई है पहले हम first पर बात करते हैं second पर बात करेंगे first में क्या करना है जोन और जिवानती together have 45 marvels जोन और जिवानती दो बच्चे है उनके पाफ 45 marvels है both of them lost 5 marvels each दोनों अपने पाच-पाच marvels lost कर देते हैं miss कर देते हैं and the product of the numbers of marvels they now have is 124 और अब जो उनके पास lost करने के बाद जो marvels बचे उनकी product कितनी है 124 what we have to do we would like to find out how many marvels they had to start with हमें पता करना है शुरुआत में उनके पास कितने marvels थे होने से पहले lost होने से पहले उनके पास कितने marvels थे तो दिखिए हमने previous chapter में linear equation into variable किया था वहाँ पर हम दो वैरेवल इंट्यूस कराते थे और दो linear equation बनाते थे यहाँ पर हमें क्या करना है एक quadratic equation मनानी है और एक वैरेवल को इंट्यूस कराना है अगर दो variable को reduce कराते तो क्या करते हम पहली condition हो कैसे करते मान लेते जोन के पास x है और जिवानती के पास y इतना है तो हम क्या करते थे एक number को x मान लेते हैं और दूसरा number निकालने के लिए sum जो दिया होता है उसमें से x को minus कर देते है इसी को हम यहाँ use करने वाले हैं एक ही variable फिर हम introduce कराना होगा let the number of marvels zone had be x मान ले हमने zone के पास x marvels है तो जिवानती के पास कितने हो जाएंगे 45 minus x अब दोनों ने 5 marvels lost कर दिये हैं तो उसके बाद कितने बचेंगे यह पता करते हैं the number of marvels left with zone when he lost 5 marvels जब वो 5 marvels lost कर देता है तब उसके पास कितने बचेंगे x minus 5 ऐसी हम जिवानती के 45 minus x minus 5 अब यह दोनों like terms है 45 and 5 different sign के हैं subtract हो जाएगा 45 में से 5 तो बचेंगा 40 minus x अब यह numbers हमारे पास जो है यह क्या है जो lost होने के बाद उनके पास marvels बचे अब हम क्या करेंगे इनकी product निकालेंगे और उसको एक को अलग देंगे 124 के यह second जो हमें situation दीगे इसका इस्तमाल करेंगे तो हमें वहाँ से equation मिल जाएगी तो पहले क्या करना है इनकी product पता करनी है आए यह product पता करते हैं therefore the product is equal to x-5 into 40 minus x अब इन दोनों terms की multiply इन दोनों से करेंगे पहले x करेंगे 40 और x से तो मिलेगा 40 x minus x square अब आप 5 की करेंगे 40 से 200 और निगेटिव है तो कर लेंगे यह दोनों like terms है 40 x and 5 x तो क्या होंगे दोनों same sign के हैं तो add हो जाएंगे और इन्हें हम variables की descending variables की power के descending order में इन्हें रख लेंगे चुकि standard form होती है यह तो minus x square plus 45 x minus 200 will be the product now and the product is given to us that is 124 तो हम अपनी product को 124 के equal लखेंगे अब इसको हम यहां से क्या मिलेगा हमें यह simple equation हो जाएगी equal का sign आगा it means now this is an equation इसको simplify करेंगे कैसे 124 को transport करेंगे left hand side में plus था minus का आएगा दोनों like term है add हो जाएगे minus के 324 आएगा और फिर यह minus यह minus 2 minus हो जाएगे तो ज्यादा minus हाई नहीं रहते हम क्या करेंगे minus 1 से equation को multiply भी कर लेंगे दो काम करने एक साथ इन दोनों को पहले add करेंगे और फिर minus 1 से multiply करेंगे तो जो negative terms थे वो positive हो जाएगे और जो positive थे वो negative हो x square minus 45 x plus 324 is equal to 0 now this is our final quadratic equation अब इसे हमें क्या करना है solve करना है इसके roots find करने है यह solution find करने है दोनों same चीजे हैं तो क्या करेंगे splitting the middle term से इसको factorize करेंगे by factorization method हम इसके solution find करेंगे तो क्या करते है constant term की second degree degree 2 वाला जो term होता उसका numerical coefficient यदि कोई है यदि कोई नहीं है तो one होता है उन दोनों के multiply करेंगे तो क्या मिलागा 324 तो 324 गया ऐसे factor करने है हमें जिनका क्या yes sum कितना हो 45 हो sum क्यों क्यों क्योंकि जो constant term है और highest degree का term है वो दोनों same sign के है जब दोनों same sign के होते हैं तब हमें sum चाहिए होता है ऐसे numbers जिनक तो अब हमें यह पता करना है तो three and day 24 के हम प्राइम factors पता कर लेंगे अब इन में हमने यहां से दो इने क्या करना है यहां से पेर बनाना है factor का तो उसके लिए assemble करेंगे पहले इन दो को एक जगा रख लेते हैं बाकी चार को एक जगा तो क्या मिलेगा four multiply 81 लेकिन sum हमेंच 45 यहां पर हो जाएगा 85 नहीं काम करेगा दूसरा बनाएंगे तो पहले तीन और बाद के तीन एक जगा कर लेते हैं तो 12 और 27 मिलेंगे sum 45 नहीं होगा अब पहले चार को एक जगा कर ले तो क्या मिलागा 339 टूजा 18 टूजा 36 और बाद के दो को जगा करे तो 9 36 और 9 तो इस 45 को क्या करेंगे split कर देंगे कि इसमें 36 प्लस 9 में बाकी ऐसे ही रखेंगे दोनों टर्म को 36 प्लस 9 किया हमने इसको माइनस है बाहर अगले step में क्या करेंगे bracket हम open करेंगे तो एक्स दोनों से multiply करेगा और यह माइनस दोनों साइन change कर देगा तो क्या मिलेगा यहां से माइनस 30 X 36 X and माइनस 9 X और यह फर्स्ट और लास्ट टर्म सेम रहेंगे आपके आप ग्रूपिंग करनी है और common लेना है पहले दो में से HCF common लेना है क्या सकता है X और बाद में से क्या लेंगे माइनस के 9 यहां से X common लेंगे X-36 यहां से मिल जाएंगे जो हमारे solution यह root होंगे if X-36 is equal to 0 it means X is equal to 36 and if X-9 is equal to 0 this implies X is equal to 9 अब हमारे पास X की दो value आ गही है एक X की value 36 और एक 9 है तो हमारे answer भी 2 ही होंगे if the number of Jones Marvel भी 36 यदि Jones के Marvel 36 होंगे तब number of Jones Marvel कितने होंगे 45 minus 36 तो कि 45 minus X थे it means 9 एक pair तो हमारा यह बनेगा solution का दूसरा if number of Jones Marvel is equal to 9 यदि Jones के पास Marvel 9 है then number of Jones Marvel भी 45 minus 9 it means 36 so this way two solutions हमें मिले तो हमारे answer भी 2 ही होंगे ऐसा भी हो सकता था कि यहां पर आपको X value negative आ जाती अब negative आ जाती तो हम फिर इस value को neglect कर देते चुकिन number of Marvels negative में नहीं हो सकते हैं तो फिर हमारे पास एक ही answer उसका होता लेकिन जो situation हमें दी गई है वो दो number से fulfill हो सकती है तो इसलिए हमने वो उसके दोनों answers दे दिए आती है अदिए